हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Exercise 7.6 कंप्लीट कर रहे थे हम लोग। लास्ट वीडियो तक हम लोगों ने Question 5 कंप्लीट कर लिए थे। आज के वीडियो में हम Question no. 6 इसको देखेंगे। Question क्या है? A piece of wire seven upon eight metre long broke into two pieces. One piece was one upon four metre long. How long, long is the other piece? एक वायर का पीस है जो कि कितना बड़ा है, seven upon eight metre. Okay, अब इस पीस के दो टुकड़े कर दिए गए। एक टुकड़ा वन अपॉन फोर मीटर है तो दूसरा कितना होगा? बहुत ही सिंपल लग रहा है आपको, सब्ट्रैक्शन करना है। ओके, अब सब्ट्रैक्शन करना है बट ये फ्रैक्शन में है तो फ्रैक्शन में सब्ट्रैक्शन कैसे करते हैं? पहले तो लिखते हैं length of wire is equals to seven upon eight metre. हमारी जो वायर की टोटल लेंथ है उसको नोट डाउन कर लिया हमने। अब लेंथ ऑफ वन पीस, जिस वन पीस की लेंथ हमको पता है उसको लिख लेते हैं, वो कितनी है, वन अपॉन फोर मीटर। अब लेंथ ऑफ अदर पीस, जो दूसरा पीस है उसकी लेंथ क्या होगी, जो टोटल लेंथ है सेवन अपॉन एट माइनस जो एक पीस की लेंथ हमको पता है वन अपॉन फोर। अब सेवन अपॉन एट को one upon seven upon eight में से वन अपॉन फोर माइनस करना है। अब दोनों के डिनोमिनेटर डिफरेंट है, मीन्स इनका एलसीएम निकालना पड़ेगा। LCM of eight and four is equals to eight. पहले भी मैंने बोला हुआ है, जब किसी भी दो नंबर के एलसीएम निकाल रहे हैं और एक नंबर की टेबल में दूसरा नंबर आ जा रहा है, मीन्स फोर की टेबल में एट आता है, फोर टू ज़ा एट, तो जो बड़ा नंबर है एट वो ही एलसीएम हो जाएगा। ओके, तो यहाँ एलसीएम हमें एट मिल गया। अब क्या करना है, अब हमें दोनों डिनोमिनेटर सेम करने हैं। सेवन अपॉन एट तो एज इट इज आ जाएगा क्योंकि इसके डिनोमिनेटर में एट है। अब फोर को हमें एट में कन्वर्ट करने के लिए टू से मल्टीप्लाई करना पड़ा। जब टू से मल्टीप्लाई किया डिनोमिनेटर को, न्यूमरेटर को भी हमें सेम नंबर से ही मल्टीप्लाई करना पड़ता है, तो हमने वन को भी टू से मल्टीप्लाई कर दिया। अब मल्टीप्लाई करके लिखते हैं क्या होगा, seven upon eight minus two upon eight. अब ये लाइक Fractions हो गए, अब इनको सब्ट्रैक्ट करना आपके लिए इजी हो गया। कैसे करेंगे, seven minus two upon eight, five upon eight metre, यही हमारा आंसर हो गया। Length of other piece of wire is five upon eight metre. Okay, चलिए नेक्स्ट वीडियो, वीडियो में Question no. 7 उसको कंप्लीट करेंगे। Till then bye.